हेलो दोस्तों, आज की करंट अफेयर में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में चर्चा में रही आईटी एक्ट की धारा 66 ए के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो उपयुक्त सभी स्टेटमेंट दोस्तों सही है दोस्तों। तो वन बाय वन मैं सारे स्टेटमेंट पढ़ के आपको सुनाता हूं दोस्तों। तो पहला स्टेटमेंट है दोस्तों, इसके तहत सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक भाषण सूचना देने वाले को सज़ा देना है। सेकंड ऑप्शन, सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में इसे रद्द कर दिया। थर्ड ऑप्शन, वर्तमान में इस तरह के तहत कानूनी कार्रवाई दंडनीय अपराध है। तो जो धारा 68 है दोस्तों आईटी एक्ट के तहत, उसमें ये सारी ही बातें सही है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में खबरों में रहा वायनाड वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो वायनाड जो वन्य जीव अभ्यारण्य है वो हमारा जो केरल राज्य है दोस्तों उसमें स्थित है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, फ्रिंज बेनिफिट्स शब्द हाल ही में चर्चा में रहा, इसके संबंध में कौन सा कथन सही है? तो उपयुक्त दोनों ही कथन सही है दोस्तों। तो वन बाई वन में दोनों कथन पढ़ता हूँ। तो पहला स्टेटमेंट है दोस्तों, कर्मचारियों के वेतन भत्ते के अलावा उपलब्ध अन्य सेवाओं को फ्रिंज बेनिफिट नाम दिया गया है। सेकंड ऑप्शन है, कर्मचारियों द्वारा अतिरिक्त समय कार्य को फ्रिंज बेनिफिट नाम दिया गया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने जवाहर नवोदय विद्यालय में कितनी नई सीटों को मंजूरी दे दी है? तो 5000 नई सीटों को मंजूरी दे दी दोस्तों जवाहर नवोदय विद्यालय में दोस्तों। किसने दी है दोस्तों? जो हमारे दोस्तों मानव संसाधन मंत्री है जिनका नाम है दोस्तों प्रकाश जावड़ेकर दोस्तों। अगर दोस्तों आज की करंट अफेयर पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सअप अकाउंट के माध्यम से अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए दोस्तों।